हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल STUDY ROOF EDUCATION में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम प्रकाश का अपवर्तन देखेंगे और साथ ही prakash ke apvartan ke niyam क्या होते हैं उन पर चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं प्रकाश का अपवर्तन क्या है। इसकी परिभाषा है, जब प्रकाश किरण एक समांगी माध्यम से दूसरे समांगी माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अपने मार्ग से विचलित हो जाती है। इस घटना को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। मान लीजिए यह कोई एक सतह है, यहाँ पर कोई माध्यम है, मान लेते हैं हम वायु। यहाँ पर कोई माध्यम वायु है और सतह के दूसरी ओर का माध्यम को हम मान लेते हैं पानी। तो जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है, एक समांगी माध्यम से दूसरे समांगी माध्यम में, तो वह अपने मार्ग से सीधी जाने के बजाय थोड़ी विचलित हो जाती है और इसे ही प्रकाश का अपवर्तन कहा जाता है। चलिए अगला देखते हैं prakash ke apvartan ke niyam. प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम होते हैं, आपतित किरण, अपवर्तित किरण और आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। जो प्रकाश की किरण आती है उसे आपतित किरण कहते हैं। टकराने के बाद जो किरण हमें प्राप्त होती है उसे अपवर्तित किरण कहते हैं। और जिस बिंदु पर वे अपना मार्ग परिवर्तित करती है वहाँ पर अगर हम एक, एक सीधी रेखा खींच दें तो इसे कहा जाता है अभिलंब। आपतित किरण, अपरिवर्तित किरण और आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होने चाहिए। ये इसका पहला नियम है। अगला नियम है, किसी एक वर्णिक प्रकाश के लिए आपतन कोण की ज्या, अपवर्तन कोण की ज्या एक निश्चित अनुपात में होते हैं और उसे एक माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक कहते हैं। अपवर्तनांक को म्यू से रिप्रेजेंट किया जाता है। किसी एक वर्णिक प्रकाश के लिए आपतन कोण की ज्या, ज्या मतलब होता है साइन। अगला हम देखते हैं कि आपतन कोण किसे कहा जाता है। आपतित किरण और अभिलंब आपस में जो कोण बनाते हैं उसे आपतन कोण कहा जाता है, जबकि अपवर्तित किरण और अभिलंब आपस में जो कोण बनाते हैं उसे अपवर्तन कोण कहा जाता है और इसे आर से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो अपवर्तनांक होता है आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या जो है वह एक निश्चित अनुपात में होगा, अर्थात sine I by sine R. Sine I by sine R को म्यू कहा जाता है, इक्वल टू होता है म्यू। तो ये इसका फार्मूला होता है, इसे स्नेल का नियम कहते हैं। आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या एक निश्चित अनुपात में होती है जिसे अपवर्तनांक कहते हैं और इसे म्यू से रिप्रेजेंट किया जाता है और इसे ही स्नेल का नियम कहते हैं। यहाँ आई आपतन कोण है और आर अपवर्तन कोण। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही विज्ञान से जुड़े ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।